हलो दोस्तों, वेलकम टो ओवर यूट्यूब चैनल मैथ स्कूरुची मैथ स्कूरुची यूट्यूब चैनल पर आप तभी का स्वाज़त है आज हम इस वीडियो में कोई essay या कोई letter discuss नहीं करने वाले आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले है कि MTS का जो descriptive जो कि आपका 28 January को होना है उसमें जो final blank answer sheet आएगी वो किस तरह से आएगी वो आज हम इस वीडियो में discuss करने वाले है और साथ ही साथ आपको इस वीडियो के description में ये PDF मिल जाएगी आप इसे download करके, print out करके आप उसी तरह practice कीजिए जिस तरह से आपके final में आना है तो इसकी PDF आपको इस वीडियो के description में मिल भी जाएगी तो आएए हम थोड़ा more discuss कर लेते है कि किस तरह से आपकी answer sheet आएगी तो ये लास्ट ये जो HSL की descriptive का exam हुआ था यहाँ पर BA 2017 लिखा है था तो I think अगर MTS का descriptive exam 2018 में हो रहा है तो यहाँ पर BA कुछ इस तरह से 2018 लिखा आएगा और पर जो first page है जो हमारे पास first page इस तरह से कुछ होगा जिस पर आपको नाम, ticket number, roll number, signature इस तरह से ये सबी लिखने हो कि आप ये सारा कहीं ऐसा नाव कि पिछले साल जो descriptive exam हुआ था एक candidate signature करना ही भूल जया था ये छोटी-छोटी बातों का आप जयान रखे स्कार्टिंग में आपने ये सारी जितनी भी mandatory details है वो आपने यहाँ पर फिल करनी है और फिर उसके बाद यहां पर left and thumb injection यहां पर साफ साफ लिखा भी हुआ है that candidate the candidate will be awarded zero marks if they have not filled in the language in the box यहां पर box में language किस language में आप attempt कर रहे हो जो descriptive exam में वो भी यहां पर mention करना है क्योंकि CHSL का exam था उसकी अंजर sheet है तो वहां पर केवल हम दो language में attempt करते हैं तो बस but MTS के descriptive में आप total जितनी भी 22 official language है उन मेंसे आप किसी language में attempt कर सकते हैं तो language जो जिस language में भी attempt कर रहे हो वो भी आपने यहां पर लिखनी है तो यह जो छोटी-छोटी details है नाम, role number यह जरूर आपने अच्छे से fill करने हैं कि वे अपनी उत्तर पुस्तिका में कोई भी व्यक्तिकत परीचे है व्यक्तिकत परीचे मिन्स नाम, role number, mobile पता आधी नहीं लिखे अभ्यार्तियों द्वारा इस तरह का वेक्तिकत पुस्तिकाओं का मल्यांकर नहीं किया जाएगा लास्ट येर कफी students के साथ ऐसा हुआ था कि वो अपने नाम या फिर अपना mobile number इस तरह से लिख कर आए थे तो उनको जो total marks दिये गए थे SSCV दरब से वो zero marks दिये गए थे unfair means की यूफम की वज़े से ये आपको advice दी जाते है कि अगर आप letter लिख रहे है या ऐसे लिख रहे है तो आपने कोई भी personal identity नहीं लिखनी और उसके बाद यहाँ पर जो भी examiner है जो भी आपकर जो answer sheet है वो चेक करेगा यहाँ पर total marks देदेगा क्योंकि आपने एसे letter लिखना total 50 marks ही है तो 50 में से जितने भी marks आपको मिलेंगे वो जो भी examiner आपको देदेगा तो यह तो first page रहने वाले second page जो रहेगा second page जो CHSL description में आए था वो कुछ इस तरह से था बिलकुछ blank था और साफ साफ मेंशन किया होता कि परिश्ट पर कुछ ना लिके do not write anything on this page आपको इसकी PDF पूरे की PDF आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगी तो second page इस तरह से था और third page कुछ इस तरह से जो भी इस तरह से जो भी last year essay आये था वो essay पहले एसे लिखा हुआ था हिंदी मेडियम में फिर एसे लिखा हुआ था English मेडियम में वो आपने attempt करना था और इस तरह से आपको blank box दे रखे थे और आपको एक बात बदा दे एसे के आपने केवल 200 word limit थी 200 word तक आप लिख सकते थे तो 200 से over plus minus 10% हम कह सकते है तो 225 से 275 के बीच ये word limit थे बट MTS descriptive में जो essay की word limit होती है वो होती है 200 तु 250 words दोसो से 250 word के बीच आपने वो essay लिखना है तो जो क्या होगा SSC total जो box है वो थोड़े से extra देगा तो आपने ये ध्यान रखना है जुरूर ध्यान रखना है कि कुछ ना कुछ जो block है वो blank रहने चाहिए तो अगर block blank नहीं रहेंगे तो आपकी negative marking वहीं से start हो जाए ये आपने जुरूर ध्यान रखना है जो block given होगे व इसी PDF को download करके आपने टोटल जो block आपको मिलेंगे वो 324 है जो हमने यहाँ पर बना रखे है तो 324 में से आपने कोशिश करने है कि 70-80 block last में blank रहने चाहिए उस तरह से आपने final exam पी practice करने है तो ये page number 3 था second page तो हो गया 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th तो इस तरह से page number 8 तक स्टार्टिंग में पहला page जिसमें आपने basic introduction second page पर कुछ नहीं था फिर अगर 3rd से 8 की बात करें वो सारे हो गए ऐसे के लिए जब हम total block count करेंगे total जो इस तरह से block दे रखे है one by one तो ये जो total block होंगे 324 जिसमें से आपने 70 या LC कम से कम blank रखने है और इस तरह से आपने MTS disability की preparation करने है अगर हम बात करें जो candidate run 하면 ऐसे की वजाए से की श्याओ लेटर लिख रहा है यहाँपर 150 आएगा यहाँ पर जो लिखा हुए के ट्रेक्षborne आपनेड़। हो अनदर्टीज लेटर रहती है लेटर लिखने की वो रहती है 150 words तो जो blank box given होते हैं इस तरह से जैसे blank box वो होते है total 200 total block जो होते है 200 given होते हैं तो इसमें भी आपने यह ध्यान रखना है कि 200 last तक बिल्कुल आपने fill नहीं करना क्योंकि 200 तो total block है और आपने जो fill करना है वो 150 तो कुछ ना कुछ जो block है वो blank रहने चाहिए इस बात का आपने letter लिखते हुए भी ध्यान रखना है तो जो candidate given letter की practice कर रहे हैं तो वो इस PDF को download करके page number 9 से यहाँ पर total 12 page given है जो candidate letter की practice कर रहे हैं मैं फिर से repeat कर रहा हूँ इस sheet को download करके आपको सारे print out लेने की जूट नहीं है जो given letter की practice कर रहे हैं यहाँ से page number 9 से 10 11 और last में 12 total 9 10 11 12 total 4 page download या फिर पूरी PDF डाउनलोड करके केवल 4 page का print out ले ले और उस पर practice करें ताकि आपको जिस तरह से final exam में आना है आपको उसकी practice हो जाए तो letter में फिर से हम बता देते हैं total block given होई है 200 लेकिन जो आपने practice करनी है वो कोशिश करनी है आपका जो letter की word limit वो 150 से exceed ना करे और जितने भी as finance है हमारे viewers है कफी अच्छा आप सभी को all the best आपका जो 28 तारीक का exam है हम और भी letter और भी ऐसे इस YouTube चैनल पर upload करते रहेंगे और जिन candidate का medium हिंदी medium है हिंदी medium में जो letter त्यार कर रहे है उसकी playlist भी आप इस वीडियो के description में देख करते हैं जितनी भी important letter बनते हैं उसकी playlist हमने बना कर इस YouTube चैनल पर upload कर दिया है तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको भी वीडियो अच्छा लगया जुरूर लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कोई भी अगर आपकी ट्यूरी होते है तो जुरूर कमेंट कीजिए धन्यवाद कर दो